हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. मैं हूं आपका दोस्त शाहिद और आज मैं आपके लिए लाइव video लेके आया हूं जिसमें मैं, मैं आपको बताऊंगा कि live trading कैसे करते हैं intraday में। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि Pre Trading Session क्या होता है और उसमें हम लोग कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, जिससे आपको daily intraday videos देखने मिलेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे zerodha में मेरा अकाउंट है, तो मैं zerodha zerodha में आपको बताऊंगा कि कैसे करते। ये देखिए, ये मैंने कल जो video बनाया था वो पांच stocks यहाँ पर लगा के रखे हैं डैशबोर्ड पर। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये intraday कैसे काम करता है। देखिए अभी फ़िलहाल आप यहाँ ऊपर टाइम देख सकते हैं, आठ बज के सत्तावन मिनट हुए हैं। जब नौ बजेंगे तब सेंसेक्स और निफ्टी यहाँ पर दिखेगा कि कैसे कैसे ओपन होने वाले हैं नौ बजे से लेकर नौ बज के सात मिनट तक। और जैसे ही आप कोई भी स्टॉक के ऊपर ऐसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर बायर्स और यहाँ पर सेलर्स दिखाई देंगे, नौ बजे से ही दिखाई देंगे ये सब। और आप यहाँ पर बाय का ऑर्डर और सेल का ऑर्डर लगा सकते हो। आ, आप ये और यहाँ पर जो ये open, high, low, previous close ये जो सब दिखता है ना, तो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ओपन का प्राइस है ना, जैसे ही नौ बजेंगे ना, नौ बजे से चेंज होना शुरू हो जाएगा और नौ बज के सात मिनट तक ये चेंज होता रहेगा। फिर नौ बज के छः मिनट या नौ बज के सात मिनट आपने देखना है ये प्राइस कितना है। और कल जो मैंने video बनाया था उसमें एंट्री पॉइंट देखना है इस स्टॉक का कितना है। अगर वो एंट्री पॉइंट से ऊपर ओपन होता होगा तो आपने स्टॉक को बाय कर लेना है, और अगर टारगेट के पास ओपन होता होगा तो आपने बाय नहीं करना है। अगर ओपन रेट से थोड़ा बहुत ऊपर, जैसे मैंने ये अभी गुड लक का एंट्री पॉइंट क्या दिया एक सौ नौ रुपये दस पैसे, तो यहाँ अगर एक सौ दस रुपये से ओपन हो रहा है, एक सौ ग्यारह रुपये से ओपन हो रहा है, तो आपने ले लेना है। ये ओपन प्राइस चेक करना है नौ बज के छः मिनट के टाइम और आपने ले लेना है वो स्टॉक को। मैं आपको अभी बताऊंगा कि आपने कैसे लेना है। आप ऐसा नौ बजे से लेके नौ बज के सात मिनट तक आपने ऐसा हर एक स्टॉक के जो पास दिए मैंने वो चेक करते रहना है। जिस भी स्टॉक में ये टॉप फाइव बायर्स ज़्यादा हो गए और वो स्टॉक अपने ओपन रेट के अपने एंट्री पॉइंट के आसपास ओपन हो रहा होगा तो आपने वो स्टॉक लेना है। आपने पांचों stocks में ट्रेडिंग नहीं करनी है, क्योंकि पांचों stocks में ट्रेडिंग करने जाएंगे तो आपका नुकसान ही होगा। इसलिए कोई भी एक स्टॉक ऐसे चूज़ करना है ये पांचों में से जो जिसके बायर सबसे अच्छे हैं और जो अपने एंट्री पॉइंट पे ओपन हो रहा है, तो आप उसी स्टॉक में ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में स्टॉक लेके आप ट्रेडिंग कर सकते हो। और ये Pre Trading Session बहुत लोगों को पता नहीं होता, इसलिए आप इसमें कैसे स्टार्ट में कम क्वांटिटीज़ में ट्रेड किया कीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आपको इसमें एक्सपीरियंस आएगा, एक वीक में एक वीक में आपको एक्सपीरियंस आ जाएगा, फिर आप आपकी क्वांटिटीज़ बढ़ा सकते हो। अब देखो आठ बज के उनसठ मिनट हो चुके हैं, अभी एक मिनट में मार्केट ओपन हो जाएगा। फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे ट्रेडिंग करना है इसमें। और ये ये Pre Trading Session का कैसे स्टार्ट के पाँच मिनट में ही आ, हम लोग स्टॉक सेल कर सकते हैं, मतलब नौ बज के पंद्रह मिनट से नौ बज के बीस मिनट तक ही। जब हमको अगर नौ बज के सात मिनट में हमारा एग्जीक्यूट हो गया ऑर्डर तो हम लोग नौ बज के पंद्रह मिनट पे स्टॉक सेल कर सकते हैं। आप देखिए नौ बज गए हैं और सेंसेक्स और निफ्टी आप देख सकते हैं स्टार्ट हो गया है और दिखा रहा है कि कितने पे ओपन होगा। ये ओपन रेट नहीं है, ये भी ओपन रेट कब फिक्स होता है नौ बज के सात मिनट पे। अब मैं देखो गुड लक पे क्लिक करूँगा, ये जब क्या था नाइन्टी एट रुपीज़ के कुछ तो था, अभी दिखा रहा है देखो एक सौ आठ रुपये दिखा रहा है। इधर इसके बायर्स भी दिखा रहे हैं, इसके सेलर्स भी दिखा रहे हैं। अब देखिए टॉप फाइव बायर्स और टॉप फाइव सेलर कैसे देखने का। अब यहाँ देखो टॉप फाइव बायर्स में कैसे पंद्रह हज़ार, सौ, दो हज़ार, पचास ऐसे, और सेलर्स देखिए एक सौ पच्चीस, एक हज़ार। इसमें क्या दिखा रहा है कि टॉप फाइव बायर्स जो है यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है और टोटल बायर्स भी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है, या टोटल सेलर्स ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, तो ये लगभग एक जैसे ही है। तो आपने यहाँ टॉप फाइव बायर्स देखने हैं और गुड लक का मैंने प्राइस क्या बताया एक सौ नौ रुपये दस पैसे के ऊपर, तो ये एक सौ आठ रुपये पचास पैसे फिलहाल। तो आपने देखना है कि एक सौ नौ रुपये के ऊपर ही खुलना खुलना चाहिए। अब देखिए और एक दस सेकेंड, बीस सेकेंड या एक मिनट के अंदर ये फिर से ओपन प्राइस चेंज हो जाएगा। एक सौ आठ रुपये पचास पैसे आप ये याद रखिए जब तक हम लोग दूसरे सेकेंड स्टॉक देख लेते। पदमजी पेपर के बारे में मैंने बताया था कि उनतीस रुपये पचास पैसे के ऊपर लेना है, ये हमारे ओपन रेट के आसपास ही खुल रहा है, मतलब ऊपर ही खुल रहा है। जैसे मैंने उनतीस पचास बताया था तो ये उनतीस पंचानवे से खुल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल बायर्स थर्टी सिक्स थाउजेंड है, टोटल सेलर्स सिर्फ सेवनटीन थाउजेंड है, तो ये भी ठीक है। लेकिन इसमें टॉप फाइव अगर बायर आप देखोगे तो दो सौ फिफ्टी वन, थ्री फिफ्टी ऐसे है। और यहाँ सेलर्स देखिए तीन हज़ार दो सौ पचास, दो हज़ार पाँच सौ है, मतलब यहाँ सेलर्स स्ट्रॉन्ग है थोड़ा। तो आपने वेट करना है नौ बज के छः मिनट तक कि अगर ये इधर भी बायर्स स्ट्रॉन्ग हुए तो आप इस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं। फिर थर्ड स्टॉक देखिए इंटेंस टेक, इसके बारे में मैंने कहा है कि पैंसठ रुपये पचास पैसे के ऊपर लेना है, तो ये छियासठ रुपये से ओपन हो रहा है तो ठीक है। लेकिन देखिए इसके बायर्स ज़्यादा है, टोटल सेलर्स टोटल कम है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे टॉप फाइव बायर्स तो एक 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 ही स्टॉक लेने के लिए रखा है और सेल करने के लिए देखिए पचास, एक हज़ार एक चालीस, सौ ऐसे। तो आपने ये सब चीज़ें ध्यान में रखना है। वैसे ही आप सिग्नेट इंडिया भी देख लेंगे। सिग्नेट इंडिया के बारे में मैंने कहा था फिफ्टी सिक्स के ऊपर लेना है, तो ये देखिए fifty seven point forty five के आसपास ओपन हो रहा है। इसके भी बायर्स, इसके देखो टोटल बायर्स भी ज़्यादा है, टोटल सेलर्स कम है और टॉप फाइव बायर्स भी अच्छे हैं, दो सौ, दो सौ, दो हज़ार, एक सौ पैंतीस, एक सौ सैंतीस। और यहाँ पे सेलर्स देखो एक, एक सौ, तो ये भी अच्छे हैं। तो अभी हम लास्ट स्टॉक भी देख लेते हैं, गणेश हाउसिंग। इसका ये देखिए ये सेवेंटी वन रुपीज़ नाइन्टी फाइव का दिख रहा है अपर सर्किट और उसके पास ही ओपन हो रहा है। तो ये स्टॉक आपने लेना नहीं है क्योंकि जब ये सर्किट के पास ओपन हो रहा होगा तो फिर उसके ऊपर जाएगा ही नहीं ना, वहाँ पर आप लोग यार वहाँ से नीचे आया तो आपका नुकसान हो जाएगा इसलिए। और हमारा इसमें था बाय एंट्री पॉइंट था सिक्सटी एट रुपीज़ और हमारा टारगेट था सेवेंटी वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे। ये हमारे टारगेट से भी ऊपर ओपन हो रहा है, इसलिए ऐसे स्टॉक में हमें एंट्री नहीं लेनी है जो हमारे टारगेट से भी बहुत ऊपर ओपन हो रहा होगा और उसके बाद सीधा अपर सर्किट ही होगा उसका, तो वैसे स्टॉक नहीं लेने। अभी देखिए हम फिर से हमारा गुड लक चेक करते हैं स्टॉक, तो देखिए एक सौ आठ रुपये पचास पैसे पर ही है ये। इसके टोटल बायर्स कम है, टोटल सेलर्स ज़्यादा है। इसके टॉप फाइव बायर्स स्ट्रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पे पंद्रह हज़ार नौ सौ स्टॉक लेने के लिए रखे हुए हैं। पदमजी पेपर फिर से एक बार देख लेते हैं, इसके इसके देखिए अभी टॉप फाइव बायर्स भी स्ट्रांग हो गए हैं, इसके टोटल बायर्स भी स्ट्रांग हो गए हैं, तो हम इसमें ट्रेड कर सकते हैं। फिर भी हमने नौ बज के छः मिनट से लेकर नौ बज के सात मिनट तक का वेट करना है। इंटेंस टेक, इंटेंस टेक के देखिए टोटल बायर्स अच्छे हैं, लेकिन इसके टॉप फाइव बायर्स में ज़्यादा क्वांटिटी नहीं दिख रही है, सिर्फ एक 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 क्वांटिटी दिख रही है। इसके बाद सिग्नेट इंडस्ट्रीज़, इसका देखिए इसके टोटल बायर्स भी अच्छे हैं, इसके टॉप फाइव बायर्स भी अच्छे हैं और ये हमारे ओपन रेट से भी ऊपर ओपन हो रहा है, इसलिए हम इसमें भी ट्रेड कर सकते हो। फिर भी हम लोग तीन मिनट और रुकेंगे। गणेश हाउसिंग ये तो छोड़ ही देते हैं क्योंकि ये अपर अपर सर्किट के पास ही ओपन हो रहा है, इसलिए मैं इस स्टॉक को हटा ही देता हूँ यहाँ से, क्योंकि इसमें हमें अभी एंट्री लेनी ही नहीं है। अभी हमारे पास बचे चार stocks. तो देखिए ये इसमें अभी देखो टोटल सेलर्स बढ़ गए यहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड हो गए, टोटल बायर्स थर्टी एट थाउजेंड हो गए। फिर भी आपने वेट करना है क्योंकि हमें ये पाँचों में से एक स्टॉक भी मिल गया ना तो भी हमारे लिए बहुत है, क्योंकि ये सब स्टार्ट के पाँच मिनट में ही ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हैं। तो आप अगर पाँचों के पाँचों स्टॉक में ट्रेड करने जाओगे तो आपसे नहीं होगा, इसलिए वेट करो। आप देखो ये सेवेंटी नाइन पदमजी पेपर जो दिखा रहा है ट्वेंटी नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे दिखा रहा है। इसकी भी देखो अभी बायर्स ये सेलर्स बढ़ गए, बायर्स कम हो गए हैं। इंटेंस टेक सिक्सटी एट रुपीज़ से दिखा रहा है, हमारा सिक्सटी नाइन रुपीज़ का तो हमारा ये है टारगेट, फिर भी सिक्सटी नाइन इसका अपर सर्किट जो है वो सेवेंटी सिक्स है, तो अगर ये सिक्सटी नाइन भी ब्रेक किया तो ये उससे ऊपर भी जाने के इसके चांसेस है। सिग्नेट इंडस्ट्रीज़ ये दिखा रहा है फिफ्टी सिक्स रुपीज़ एटी पैसे, इसके टोटल बायर्स भी ज़्यादा है और इसके टॉप फाइव बायर्स भी अच्छे हैं, तो हम इसमें ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन इसका फिफ्टी सिक्स रुपीज़ सिक्सटी पैसे के ऊपर इसका देखिए यहाँ पे अपर सर्किट है फिफ्टी एट रुपीज़ सेवेंटी पैसे, तो ये जा जा के ऊपर फिफ्टी एट रुपीज़ सेवेंटी पैसे तक ही जा सकता है। गुड लक, ये देखिए गुड लक के यहाँ पे जो पंद्रह हज़ार बायर्स थे एक सौ आठ रुपये पचास पैसे के रेट में, वो अभी सोलह हज़ार छः सौ हो गए, मतलब इसके बढ़ने के अच्छे चांसेस है। और डिलीवरी परसेंटेज भी देखना है, जैसे गुड लक का फोर्टी फोर परसेंट कल मैंने बताया था। हम पदमजी पेपर्स देखिए फ़िलहाल तो मुझे ये सबसे स्ट्रॉन्ग लग रहा है क्योंकि इसके टॉप फाइव बायर्स भी ज़्यादा है और टोटल बायर्स भी ज़्यादा है और ये हमारे बाय रेट के ऊपर ही ओपन हो रहा है।
तो हम इसमें ऑर्डर हमारा प्लेस कर सकते हैं। ये देखो मैंने सी एन सी सेट किया है लिमिट। अब मैं आपको बताने के लिए सिर्फ यहाँ पे पचास क्वान्टिटी डाल रहा हूँ और मैं यहाँ पे फिफ्टी सेवन रुपीज़ का प्राइस डालूंगा क्योंकि ये ओपन हो रहा है फिफ्टी सिक्स रुपीज़। ये देखिए ऐसी एक वार्निंग आती है, आपने प्रोसीड पे क्लिक किया तो हमारा ऑर्डर देखिए यहाँ पे प्लेस हो गया। ये देखिए फिफ्टी सिक्स से ओपन हो रहा है, हमारा भी ये था फिफ्टी सिक्स से ऊपर हमने लेना है। जब तक हमें पदम जी पेपर्स भी देख लेते हैं एक बार। ये हमारे बाय रेट से बीस पैसे कम में ओपन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर इसके बायर्स टॉप फाइव बायर्स अच्छे हैं, टॉप फाइव सेलर्स में देख सकते हैं आप एक एक क्वांटिटी, इसलिए मैंने अभी तक ऑर्डर हमारी कैंसिल नहीं की है। ये देखिए ये सब अभी ओपन हो गए नौ बज के सात मिनट पे। ये देखिए सब स्टॉक ओपन हो गए, तो ओपन का रेट यहाँ फिक्स आया और हमारी ऑर्डर देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर एग्जीक्यूट हो गई। हालांकि ये हमारे बाय रेट से नीचे ओपन हो गया, लेकिन अब मैं वीडियो बना रहा था इसलिए मुझे किसी न किसी स्टॉक में तो एंट्री लेनी थी, इसलिए मैंने ये ऑर्डर कैंसिल नहीं की। अब देखिए इसमें से कितने स्टॉक हमारे बाय रेट के ऊपर ओपन हुए हैं। गुड लक जो मैंने एक सौ नौ रुपये दस पैसे कहा था ये उसके नीचे ओपन हुआ है, तो वेट करना है इसका एक सौ नौ रुपये दस पैसे क्रॉस करने का। पदमजी पेपर जो है वो ऊपर ही ओपन हुआ है, जो रेट मैंने बताया था उनतीस रुपये पचास पैसे ये ऊपर उसके ऊपर ओपन हुआ है, तो इसमें भी ट्रेड कर सकते थे। उसके बाद इंटेंस टेक्नोलॉजी पैंसठ रुपये पचास पैसे के ऊपर कहा था लेने, तो ये सड़सठ रुपये तीस पैसे ओपन हुआ, इसमें भी ट्रेड कर सकते थे। लेकिन देखिए इसमें टॉप फाइव बायर्स इसके ठीक नहीं थे, इसलिए मैंने ये स्टॉक में एंट्री नहीं ली। और यहाँ पर आप देख सकते टॉप फाइव बायर्स एक पचास पाँच सौ पाँच सौ, लेकिन यहाँ पे आप सेलर्स देखोगे एक हज़ार नौ सौ एक हज़ार एक हज़ार, तो यहाँ पे सेलर्स स्ट्रॉन्ग है फ़िलहाल। और जो हमने एंट्री ली है वो हमारे बाय रेट से नीचे ली है, क्योंकि मुझे वीडियो में एक तो भी स्टॉक में एंट्री लेनी थी, इसलिए देखिए यहाँ पे इसके भी सेलर्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, चार हज़ार पाँच हज़ार पाँच हज़ार, क्योंकि ये हमारे प्राइस से ऊपर ओपन नहीं हो पाया। इसलिए हम क्या करेंगे इसका, ये पहले नौ बज के पंद्रह मिनट में जैसे ओपन होगा वैसे पहले एक मिनट में ही स्टॉक से अगर थोड़ा प्रॉफिट मिलता है तो हम थोड़े प्रॉफिट में निकल जाएंगे, या फिर अगर यहाँ पे बायर्स स्ट्रांग हो गए नौ बज के पंद्रह मिनट के बाद तो हम वेट करेंगे हमारा टारगेट अचीव करने का। फिर भी कभी ऐसा सिनेरियो आपको दिखता है जहाँ पर सेलर्स ज़्यादा हो जैसे ये टाइप का, तो आपने क्या करना है, अभी पचास पचपन रुपये पचास पैसे में आपने ले लिया है तो छप्पन रुपये में भी आप निकल सकते हो, क्योंकि थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिलना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लॉस से। ठीक है, अब मैं आपको नौ बज के पंद्रह मिनट पे वीडियो रिज्यूम करके बताता हूँ। देखिए नौ बज के चौदह मिनट तो हो चुके हैं, अभी एक मिनट में मार्केट ओपन हो जाएगा, इसलिए मैं अपने पोर्टफोलियो में यहाँ देखिए पोजीशन दिखा रहा है अभी आपने बाय हुए stocks, तो मैं इसके सेल सेक्शन में जाके यहाँ पर ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए लगा दूंगा।
मतलब अभी प्लेस नहीं होने वाली हमारी ऑर्डर, तो मैं सिर्फ लगा के रखूँगा। जैसे ही नौ बज के ये नौ बज के पंद्रह मिनट हो गए तो मैं ये ऑर्डर सेल कर दूँगा, क्योंकि हमने हमारे बाय रेट से नीचे लिया है स्टॉक, तो ये स्टॉक नीचे भी जा सकता है। हमारा बाय रेट था छप्पन के ऊपर लेना था, लेकिन ये पचपन रुपये पचास पैसे से ओपन हुआ और हमने तब लिया है। अब ये मैं एक तो छप्पन पे ऑर्डर लगाऊंगा और अगर ये नीचे ही जाता है तो मैं चौपन रुपये हमारा स्टॉप लॉस है, चौपन रुपये पे ये स्टॉक बेच दूंगा, क्योंकि हमने हमारे बाय रेट के नीचे स्टॉक लिया है, तो ये नीचे भी जा सकता है। ये बात आप ध्यान रखिए, इसलिए हमेशा बाय रेट के ऊपर ही स्टॉक लेना है। ये मैंने वीडियो बनाना था और आपको दिखाना था, इसलिए मैंने ये स्टॉक आज बाय ये आज लेना ही था मुझे, इसलिए मैंने ये स्टॉक ले लिया। तो देखिए अभी नौ बज के पंद्रह मिनट पे मैं ऑर्डर एग्जीक्यूट करने जा रहा हूँ। ये देखिए हो नौ बज के पंद्रह मिनट हो गए, मैंने ऑर्डर हमारी प्लेस करने पे लगा दी मॉडिफाई। ये देखिए हाँ नीचे पचपन रुपये चालीस पैसे दिखा रहा है अभी, पचपन पचास से हमने बाई किया। ये देखिए ओपन रेट यहाँ पे पचपन रुपये से पैंतालीस पैसे, पचपन रुपये पाँच पैसे दिखा रहा है, क्योंकि हमने नीचे लिया था। पचपन पचपन रुपये हो गया अभी वो, पचपन पचास, पचपन पैंतालीस। यहाँ ऊपर देखिए, यहाँ पे आपको दिखाएगा ओपन रेट पचपन चालीस। ये देखिए इसके अभी सेलर्स कम हो चुके हैं, ये सिर्फ पचपन रुपये अस्सी पैसे पे ज़्यादा सेलर्स है इसके, लेकिन ये स्टॉक नीचे ही नीचे ही जा रहा है। पचपन रुपये पैंतालीस, पचपन रुपये साठ। हाँ अभी हमें ऑर्डर निकालनी है। ये देखिए हमारी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गई, क्योंकि स्टॉक अभी यहाँ से ऊपर जाएगा। ये देखो छप्पन रुपये तीस पैसे, छप्पन रुपये क्रॉस कर लिया इसने, छप्पन रुपये, ये छप्पन रुपये चालीस पैसे। ये देखो अभी यहाँ से ये स्टॉक ऊपर जाने लगेगा, छप्पन नव्वद। देखिए फिर अगर आप लोग छप्पन रुपये नव्वद पैसे पे ऑर्डर लगाए होते ना तो ये तभी एग्जीक्यूट हो जाती, छप्पन पे पैंसठ, छप्पन रुपये अस्सी। अब देखिए यहाँ पे देखिए सेलर्स भी बढ़ रहे हैं, देखिए फोर्टी एट थाउजेंड सेलर्स हो गए, ये सॉरी बायर्स हो गए, और ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है। देखो सत्तावन, सत्तावन रुपये पच्चीस पैसे। ये देखो स्टॉक, तो आप ऐसे सेल कर सकते हैं ये सत्तावन रुपये तीस पैसे। मैं फिर से एक ऑर्डर लगाने जाता हूँ, देखते हैं हमें फ़ायदा होता है क्या। ये देखिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा बायर्स दो हज़ार एक सौ है, तो मैं इसके, लेकिन अभी यहाँ पे आप सेलर्स देखो आठ हज़ार रुपये है ये सत्तावन रुपये अस्सी पैसे, इसलिए आपने वेट करना है, क्योंकि इतने बड़ा सेलर्स लेने के लिए वो यहाँ पर इतने बायर्स नहीं, इसलिए आपने वेट करना है। ये देखिए सेलर्स उसके कम हो गए, चार हज़ार हुए, सत्तावन रुपये अस्सी पैसे क्रॉस करता है तो हम लोग फिर ट्राई करेंगे लेने का। ये देखिए सत्तावन रुपये सत्तर पैसे, अभी ये मेरे को लगता है शायद से थोड़ा नीचे आएगा। ये देखिए सत्तावन रुपये अस्सी पैसे चल रहा है, यहाँ ऊपर देखिए सत्तावन रुपये पचहत्तर पैसे चल रहा है, देखो सत्तावन रुपये अस्सी पैसे चल रहा है, सत्तावन पचहत्तर, अट्ठावन रुपये पे देखिए छः हज़ार नौ सौ नौ शेयर्स अभी सेल करने के लिए, तो ये अट्ठावन रुपये क्रॉस करेगा। ये देखिए इसके बाद सेलर्स भी टोटल सेलर्स सत्ताईस हज़ार थे, अभी टोटल सेलर्स आप यहाँ देख सकते हैं पचास हज़ार हो गए, और टोटल बायर से तिरसठ हज़ार। और देखिए सत्तावन रुपये बीस पैसे पे दस हज़ार रुपये बायर से, तो मैं सत्तावन रुपये चालीस पैसे पे भी मेरे ऑर्डर लगा सकता हूँ, क्योंकि यहाँ दस हज़ार बायर से रहने से वो रेट यहाँ पर ब्रेक नहीं करेगा।
ये देखिए सिग्नेट का हमारा फिफ्टी नाइन रुपीज़ टारगेट था, ये फिफ्टी एट रुपीज़ तक तो गया है अभी तक। अब देखते हैं फिफ्टी नाइन रुपीज़ तक जाता है कि ये देखिए फिफ्टी सेवन रुपीज़ नाइन्टी पैसे चल रहा है। ये फिफ्टी एट रुपीज़ क्रॉस करेगा तो हमने एक और ऑर्डर प्लेस करेंगे हम लोग लेने के लिए, लेकिन पता नहीं वो ऑर्डर में मतलब हमें फ़ायदा होगा कि नहीं, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट कि कैसे हम लोग ऑर्डर प्लेस करते हैं। हमारा तो पहले एक मिनट में ही फ़ायदा हो गया। अगर मैंने पचास स्टॉक की जगह पाँच हज़ार स्टॉक लिया होता तो मेरा एक हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये प्रॉफिट हो जाता। तो इसलिए मैंने कहा है कि पहले पाँच मिनट में, थंबनेल में आप देख सकते हैं, पहले पाँच मिनट में पाँच हज़ार कैसे कमाए। तो इस हिसाब से आप जितना ऑर्डर की क्वांटिटी ज़्यादा डालोगे उतना आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा। अब मैंने पचास क्वांटिटी डाली थी इसलिए मुझे प्रॉफिट कम होगा। अगर आप पचास की जगह पे पाँच सौ, पाँच हज़ार ऐसी क्वांटिटी डालोगे तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा। ये देखिए फिफ्टी एट रुपीज़ क्रॉस करने पर हम ट्राई करेंगे एक और बार ये स्टॉक को लेने के लिए। अगर मैं वो फिफ्टी सिक्स के ऑर्डर नहीं डालता ना तो ये स्टॉक हमें इसमें ज़्यादा फ़ायदा होता, लेकिन उसके वहाँ पर बायर्स कम थे इसलिए मैंने ऑर्डर पहले ही लगा दिया। और बायर्स नौ बज के पंद्रह मिनट पर बायर्स बढ़ गए इसलिए वो स्टॉक ऊपर गया। ये देखिए fifty eight rupees, fifty eight rupees चल रहा है अभी फ़िलहाल। ये देखिए फिफ्टी एट रुपीज़ भी क्रॉस कर दिया इसने, फिफ्टी एट ट्वेंटी फाइव हो गया। लेकिन यहाँ पर बायर्स बहुत कम है इसलिए हम लोग के लिए रिस्क है। अगर अब इसमें हम लोग एंट्री ले लेते हैं तो ये रिस्क है, क्योंकि अगर पहले ही एंट्री हमने, हमने पहले ही सेल नहीं किए हुए थे तो अभी हमारे टारगेट पे हम लोग सेल कर देते थे, क्योंकि 59 का टारगेट है ऑलरेडी फिफ्टी एट रुपीज़ फोर्टी पैसे, फोर्टी फाइव सॉरी फोर्टी पैसे पे तो ये ऑलरेडी चला गया है। मतलब हमारा टारगेट तो इसने ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कंप्लीट कर ही लिया है। ये देखिए फिफ्टी एट रुपीज़ फोर्टी पैसे। अभी हम लोग ये छोड़ देते क्योंकि अब इसमें एंट्री लेना थोड़ा मुश्किल है। देखिए अभी यहाँ पे मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ प्रॉफिट दिखा रहा है, क्योंकि मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए फिफ्टी शेयर्स यहाँ पर ट्रेड किए थे। अगर मैं फिफ्टी के जगह पाँच हज़ार ट्रेड करता तो मेरा यहाँ पर प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा हो जाता। अगर मैं पाँच सौ ट्रेड करता तो प्रॉफिट ज़्यादा ही हो जाता, लेकिन मैंने पचास ही ट्रेड किया था इसलिए मेरा पच्चीस रुपये प्रॉफिट दिखा रहा है यहाँ पे। अभी हमारे बाकी स्टॉक का हाल देख लेते हैं क्या हो रहा है। देखिए गुड लक, ये एक सौ नौ रुपये दस पैसे से ऊपर लेना था तो अभी एक सौ नौ रुपये चालीस पैसे चल रहा है, एक सौ नौ रुपये पचास पैसे। अब देखते हैं इसमें भी कितना ये ऊपर जाता है। और ये गुड लक कैसा है, कल अपर सर्किट पे नहीं था इसलिए ये स्लोली स्लोली बढ़ेगा। जो अपर सर्किट पे लगे होते हैं ना वो स्टॉक फास्ट मूव करते हैं। जैसे ये सिग्नेट इंडिया कल अपर सर्किट पे था तो ये फास्ट मूव किया। इंटेंस टेक ये भी कल अपर सर्किट पे था, इसको मैंने कहा था सिक्सटी फाइव पॉइंट फिफ्टी के ऊपर लेना। ये देखिए sixty seven point thirty open हो गया और देखिए इसका लो सिक्सटी सिक्स तक आया, जहाँ हमने बाय हमारा था fifty sixty five rupees fifty पैसे के ऊपर। तो वैसे ये सिक्सटी सिक्स तक आया और वहाँ से देखिए सिक्सटी एट रुपीज़ सिक्सटी पैसे तक गया। और हमारा पहला टारगेट था सिक्सटी सेवन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे और दूसरा था सिक्सटी नाइन। तो इसने देखिए इसने भी हमारा नाइन्टी परसेंट टारगेट अचीव कर लिया और फिलहाल भी अभी ये देखो sixty eight rupees fifty five पे चल रहा है, तो ये हमारा सिक्सटी नाइन का टारगेट भी अचीव कर ले अचीव कर सकता है। उसके बाद पदमजी पेपर्स का मैंने कहा था ट्वेंटी नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के ऊपर लेना, इसका थर्टी वन टारगेट था। तो देखिए ट्वेंटी नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे पे ओपन हुआ, थर्टी तक गया है। ये देखिए थर्टी अभी भी चल रहा है, तो ये थर्टी वन तक भी जा सकता है। ये देखिए थर्टी पे twelve twelve thousand share sell करने के लिए, तो जैसे ये थर्टी क्रॉस करेगा तो थर्टी वन तक भी ये जाएगा। इसके बाद इंटेंस टेक, इंटेंस टेक के बारे में तो मैंने अभी आपको बताया, सिग्नेट इंडिया भी बताकर होगा। तो ये चार स्टॉक, और जो हमारा एक था आ, गणेश हाउसिंग, वो तो अपर सर्किट पे के आसपास ही ओपन हो रहा था। ये देखिए sixty eight rupees ninety five पैसे पे ओपन हुआ। हमारा बाय बाय करने का था सिक्सटी एट रुपीज़ का एंट्री पॉइंट था, ये हमारे बाय रेट के ऊपर ओपन हुआ, मतलब हमने ये स्टॉक लेना था, लेकिन ये हमें लग रहा था कि ये ऊपर ही ओपन होगा, इसलिए मैंने इसको निकाल डाला। फिर भी sixty eight rupees ninety five पैसे से ओपन हो गया और देखिए सेवेंटी वन रुपीज़ नाइन्टी फाइव, इसने हमारा टारगेट भी अचीव कर लिया शुरुआत के पाँच मिनट में ही। तो ऐसे हमने intraday में ट्रेड ट्रेड करना चाहिए। आपको समझ में आ गया कैसे करना है। और देखिए आज भी हमारा सिग्नेट इंडिया ने टारगेट अचीव कर लिया पहले पाँच मिनट में ही। उसके बाद गणेश हाउसिंग ने भी टारगेट अचीव कर लिया। उसके बाद पदमजी पेपर्स ने थर्टी क्रॉस करना है, फिर टारगेट शायद अचीव कर लेगा वो। उसके बाद इंटेंस टेक ने भी टारगेट अचीव कर लिया, मतलब पहले पाँच मिनट में हमारे तीन स्टॉक ने तो टारगेट अचीव कर लिए और अभी दो स्टॉक बाकी है। तो वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू. आई होप ये वीडियो आप सबको हेल्प करेगा और इसी तरह ट्रेड किया कीजिए प्री ट्रेडिंग सेशन में। लेकिन ध्यान रखिए ये प्री ट्रेडिंग सेशन में आपको फ़ायदा भी बहुत हो सकता है, लेकिन नुकसान होने के भी चांसेस है, इसलिए रिस्की है। तो आप ध्यान से ट्रेड किया कीजिए और स्टार्ट में कैसे कम क्वांटिटीज़ में ट्रेड कीजिए। जैसे मैंने अभी पचास क्वांटिटी लेके आपको बताया ना, वैसे स्टार्ट में पचास साठ ऐसे क्वांटिटी लीजिए। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस प्री ट्रेडिंग सेशन में बढ़ेगा, एक वीक दो वीक में एक्सपीरियंस बढ़ेगा, तो आप आपके क्वांटिटीज़ पचास से सौ, दो सौ, तीन सौ, हज़ार ऐसे ऐसे बढ़ाते जाइएगा। तो वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.